नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं heaters के बारे में। सर्दियों के मौसम में हीटर की आवश्यकता पड़ती ही पड़ती है और कौन सा हीटर लेना चाहिए, मार्केट में कौन से अवेलेबल हैं, किस किस तरह के हीटर आते हैं, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से हीटर अच्छे हैं, पैसे के हिसाब से कौन से हीटर अच्छे हैं और बिजली के कंजप्शन के हिसाब से कौन से हीटर अच्छे हैं, ये सारा निचोड़ इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। आसान सी भाषा में आप समझ जाएंगे हीटर कौन सा आपको खरीदना है, Best heater कौन सा है। पहले सारे heaters कौन कौन से ये बात कर लेते हैं और लास्ट में आपको बताऊंगा इन सब में से बेस्ट कौन सा है, आपको कौन सा लेना है। एक एक हीटर के बारे में वन बाय वन आपसे डिस्कस करूंगा। मेनली तीन तरह के हीटर होते हैं, RadientHeater, Air blow heaters और OilCooledHeaters. ये तीन मेन heaters होते हैं। अब इनको थोड़ा सा एलोबरेट कर लेते हैं और खोल के बात करते हैं तो छह तरह के हीटर बन जाएंगे। ये आपके हो जाएंगे quartz heater, halogen, carbon, PTC, air blow और oil cooled heater. ये छह तरह के heaters हो जाएंगे। एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। quartz heater, ये सबसे पहले अगर मैं बात करूं, quartz heater छोटे से होते हैं साइज में, आप किसी भी शेप एंड साइज में इनको आपको मिल जाएंगे। रॉड्स लगी रहती हैं, दो रॉड में भी आते हैं, तीन रॉड में भी आते हैं। एक रॉड बेसिकली ये 400 वोट की होती है, 800 वोट की हो जाएगी, दो रॉड लगी हैं तो तीन रॉड लगी हैं तो 1200 वोट की हो जाएंगी। और ये रॉड रिप्लेसेबल होती हैं, आप रिपेयर बहुत जल्दी खराब भी हो जाती हैं। बॉडी कुछ एक की मेटलिक आती है, कुछ प्लास्टिक बॉडी में भी आते हैं, कई तरह के आपको मिल जाएंगे। जाली लगी हुई होती है सिंपली आपने देखे, और बड़े ही सस्ते होते हैं बहुत। अगर लोकल बिना ब्रांड का आप लेने को जाएंगे 300-400 रुपए में आपको क्वार्ट्ज वाले हीटर मिल जाएंगे। आगे आप ऊपर कितना भी 700, 800, 1000, 1500 तक आपको ठीक हीटर क्वार्ट्ज वाले मिल जाएंगे। सो, अगर मैं इनके एडवांटेज की बात करूं, छोटे होते हैं साइज में, चिपर होते हैं, सस्ते होते हैं, इलेक्ट्रिक कंजप्शन होता है बिल्कुल। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये सेफ नहीं है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, पेट्स हैं, उनके लिए सेफ नहीं है। चांसेस ऑफ इलेक्ट्रिक शॉक रहता है, टच होने का रहता है, खतरा रहता है। और इंस्टेंट हीट देते हैं ये अगर हम बात करें तो। बेसिकली इंडिविजुअल हीटिंग के लिए आप बोल सकते हैं, अगर मेरे को अपने लिए हीटिंग चाहिए या एक या दो लोगों के लिए काफी है। अगर आपको रूम हीटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं तो उसके लिए सूटेबल ये नहीं है। इसके बाद हम आते हैं halogen heater. Halogen is similar like to quartz heater. Quartz और हेलोजन में कोई फर्क नहीं है, सिर्फ उसमें जो रॉड लगी है इसमें हेलोजन की ट्यूब लगी होती है। ट्यूब ज्यादा लाइट देती है, रोशनी ज्यादा देती है। आपने देखा होगा आजकल जैसे एलईडी ट्यूब्स होती है, इसी तरह की रेड कलर में ट्यूब्स आती हैं जो हेलोजन ट्यूब बोलते हैं। वो एलिमेंट जो होता है वो थोड़ा सा heating capacity compare to quartz थोड़ी सी ज्यादा होती है और आपको रोशनी देते हैं, थोड़ी ज्यादा रोशनी देते हैं। तो इस तरह के आपके ये halogen heaters होते हैं। सेम इनके एडवांटेज डिसएडवांटेज सब सेम होते हैं जैसे क्वार्ट्ज में होते हैं, वही अनसेफ रहते हैं ये भी। और चांसेस रहता है कि आपके बच्चों पैट को दूर रखना होता है, इलेक्ट्रिक कंजप्शन भी ऑलमोस्ट सेम रहता है। उसी तरह आपके, अ, टू, अ, हेलोजन ट्यूब्स या थ्री, आप जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है आपकी, अ, उस हिसाब से आप परचेज कर सकते हैं। इनका price compare to, uh, quartz heater थोड़ा सा ज्यादा होता है, हल्का सा 100 200 300 रुपए। ये अगर 1000 के आ रहे हैं तो 1100 1200 के आएंगे। वो बस उस रोड का फर्क है, जो वो रोड होती है वो 40 रुपए 30 रुपए की आ जाएगी, ये 50-60 रुपए की आती है, उतना डिफरेंस रहता है प्राइस का।
इसके बाद बात करते हैं हमारे carbon carbon heaters. Carbon heaters इन सब के कंपेयर में बेटर माना जाता है। साइज में थोड़े से बड़े होते हैं, छोटे नहीं होते कि छोटे छोटे आते होंगे carbon heater, ऐसा नहीं होता। उनमें कार्बन का एलिमेंट लगा होता है। मेडिकली इनको बेस्ट माना गया है। अगर मैं रेडिएंट में कॉइल वाले में बात करूं तो carbon heater को अच्छा माना गया है। अच्छा क्यों माना गया है? बेसिकली ये इंफ्रारेड हीट प्रोड्यूस करते हैं। बोला गया है कि स्किन के लिए जो आपकी हीटिंग के लिए जो चाहिए वो अच्छा रहता है, बढ़िया माना गया है। तो उतना ज़्यादा बॉडी को नुकसान नहीं है, ड्राइनेस उतनी ज़्यादा नहीं करते हैं, उस पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे हैं। थोड़े से कॉस्टली होते हैं कंपेयर टू क्वार्ट्ज और हेलोजन, ये थोड़े से ज़्यादा महंगे आते हैं। बट अगर आपको कोयल तरह का ही लेना है, आपको हीटिंग टाइप वाला ही लेना है, तो इन तीनों में यही अच्छा रहता है। इसके बाद आते हैं एयर ब्लो। एयर ब्लो एक हीटिंग एलिमेंट सबसे आगे लगा रहता है। शेप एंड साइज आपकी कुछ ऐसे हॉरिजॉन्टल में भी आ सकते हैं, कुछ वर्टिकल में भी आते हैं, और इनके अंदर एक पीछे फैन लगा होता है जो हीटिंग एलिमेंट पे एयर ब्लो करता रहता है और वो हीट जो है उसकी बाहर वो सराउंडिंग में छोड़ता रहता है। फैन हीटर आपकी जो है थाउजेंड वोट, टू थाउजेंड वोट, दो तरह के ऑप्शंस आते हैं। आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन से वाले मोड में चलाना है, फास्ट में, मीडियम में, उस तरह की उतनी पावर को कंज्यूम करेंगे। और सिक्सटीन एम्पियर के होते हैं, ये बात मेन इंपॉर्टेंट आपको ध्यान देने वाली है। अगर इसके डिसएडवांटेज की बात करें फैन heaters की, तो जो एयर ब्लो करते हैं ये सिक्सटीन एम्पियर के होते हैं। अगर किसी के घर में पुरानी फिटिंग है या फिर ढूंढना पड़ता है पावर प्लग, क्योंकि नॉर्मली सिक्स एम्पियर के होते हैं, छह एम्पियर वाले होते हैं सारे, तो इसके लिए सोलह एम्पियर वाला प्लग चाहिए, क्योंकि यूजुअली एयर ब्लो वाले सोलह एम्पियर के ही आ, उसके सेटिंग अरेंजमेंट के साथ आते हैं। अगर मैं इनकी बात करूं तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि पूरे रूम में हीटिंग कर देते हैं, क्योंकि एयर ब्लो करते हैं तो पूरा कमरा गर्म हो जाता है इससे। लेकिन इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो है वो है ऑक्सीजन बर्निंग। कमरे की ऑक्सीजन को खत्म कर देते हैं, यानी कि आपके घर में छोटा सा वेंटिलेशन होना चाहिए या थोड़ा सा दरवाजा खुला हुआ हो, विंडो खुली हुई हो, तब काम चल जाएगा। अदरवाइज एक टाइम के बाद हीट होने के बाद कमरे में ऑक्सीजन की कमी महसूस होगी, सफोकेशन होगा, आपको लगेगा अरे यार सांस लेने में दिक्कत हो रही है। तो ये इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इसी ड्रॉबैक को ओवरकम किया है, न्यू टेक्नोलॉजीज अपग्रेड होती रहती है, वो आ गई है PTC type air blow heaters. Air blow heater है, लेकिन पीटीसी टाइप जो आपके हीटर होते हैं उसमें जो एलिमेंट लगा होता है वो सेरेमिक का होता है, सेरेमिक का होता है, और इसके अंदर ऑक्सीजन बर्न के चांसेस उसके कंपैरिजन में कम होते हैं। थोड़ी बहुत होती है लेकिन काफी हद तक ऑक्सीजन बर्न नहीं होती है। तो ये इसका बेनिफिट है, इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको एयर ब्लो वाला ही चाहिए, रूम को हीटअप करना है, तो आप पीटीसी टाइप लें। आपका हीटिंग एफिशिएंसी वो हाई रहता है compare to normal air blow heaters, और इलेक्ट्रिक कंजप्शन भी जाहिर सी बात है थोड़ा सा ज्यादा ही होता है। तो कंपेयर करें इन दोनों को तो पीटीसी टाइप ज्यादा अच्छे हैं। तो अगर आप लेना चाहेंगे तो उन दोनों में प्राइस डिफरेंस में थोड़ा सा कॉस्टली भी ये रहेगा, क्योंकि इसका एलिमेंट जो है सेरेमिक रहता है, उसमें नॉर्मल हीटिंग एलिमेंट रहता है। अब लास्ट में हम बात कर लेते हैं अपने six type of heater, oil cooled heater. सबसे ज्यादा आज के दिन मोस्ट पॉपुलर है, ट्रेंडिंग है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो सबसे बेस्ट मैं आपको बोलूंगा। बेस्ट किस लिए बोलूंगा, इसमें ऑयल कूल्ड प्रोविजन होता है, यानी कि ऑयल भरा हुआ होता है, इंडस्ट्री ऑयल होता है। आपका साइज में थोड़ा बड़ा रहता है, वेट में ऐसा नहीं कि बहुत हल्का कहीं भी उठा के ले जाओ, ऑल्दो टायर दिए होते हैं इधर उधर मूव करने के लिए, बट इसके अंदर प्रोविजन होता है कि ये ऑयल गर्म होता है हीटिंग एलिमेंट से और ऊपर से नीचे सर्कुलेट करता रहता है। जो सराउंडिंग की एयर है वो उसे पास होके गुजरती है, निकलती रहती है और वो कमरा रूम का टेम्परेचर गर्म हो जाता है। पूरे रूम को गर्म करता है, ना कि आपको इंडिविजुअल को हीट देगा, ऐसे ऐसा वाला प्रोविजन नहीं होता इसमें। इसमें आपके रूम का टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है। सबसे अच्छी बात कि इसके अंदर टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए आपको डिजिटली आप रिमोट भी दिया होता है या मैनुअली भी सेट कर सकते हैं। मुझे रूम का टेम्परेचर जैसे एसी का करते हैं ना कि 24 डिग्री एसी का सेट कर दिया, ऐसे इसमें हम सेट कर सकते हैं। मुझे 40 डिग्री सेट करना है, 45 करना है, 35 करना है, जो भी हम चाहें रूम का टेम्परेचर हमें सेट करना है वो इस तरह सेट कर सकते हैं। उसका ऑटो कट ऑफ का प्रोविजन होता है, जब अपने आप उतना रीच होने के बाद पहुंच के कट ऑफ हो जाएगा, फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको हम उस मोड में छोड़ सकते हैं कि यस मेरे रूम का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। ऑक्सीजन बर्न ना के बराबर होती है इसमें, तो सबसे बेस्ट टाइप ये है कि ऑक्सीजन बर्न नहीं है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है, चाइल्ड सेफ्टी के हिसाब से अगर आपके घर में पेट्स है उस हिसाब से किसी तरह के खतरे के चांसेस इसमें नहीं रहते हैं। हाँ, इसके अंदर इलेक्ट्रिक कंजप्शन हाई होगा कंपेयर टू ऑल, और सबसे बड़ी बात प्राइस में ज़्यादा महंगा आता है as compare to all of them, क्योंकि अगर अच्छी ब्रांड का सात हज़ार से इनके प्राइस स्टार्ट होते हैं, अच्छी ब्रांड का लेने को जाएंगे नौ हज़ार, आठ नौ हज़ार का आपको कम से कम ये आएगा, और भी बढ़िया में जाएंगे दस बारह हज़ार, तेरह हज़ार के आएंगे। लेकिन हाँ, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, हर पॉइंट ऑफ व्यू से आपका एफिशिएंसी उन सब पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बेस्ट है। स्कूल में जो एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि आपको वेट करना पड़ता है, ऐसा नहीं है ऑन किया इंस्टेंट आपको हीटिंग मिल जाएगी। इसमें आपको आधा घंटा वेट करना पड़ेगा, एक घंटा वेट करना पड़ेगा आपके रूम के टेम्परेचर को मेंटेन होने में। हाँ, ऐसे ही वो लॉन्ग लास्ट भी रहता है। आपने एक बार आपका टेम्परेचर मेंटेन हो गया काफी देर तक रहेगा भी अगर आपने ऑफ भी कर दिया तो। लेकिन जो बाकी रेडिएंट और ये हैं एयर ब्लो वाले, इनमें ज्यादा देर तक नहीं रहता है। इंस्टेंट हीट हुआ और आपका थोड़ी देर बाद वो हीट नहीं रहेगी अवेलेबल, तो लॉन्ग लास्ट नहीं होता, ये लॉन्ग लास्ट रहता है, इसका बेनिफिट है। तो सारे heaters की मैं बात करूं तो बेस्ट हीटर आपका ऑयल कूल्ड है, समझ में आपको कॉन्सेप्ट आ गया होगा। इसके बाद सेकंड नंबर पे अगर आप देखेंगे, आपको अगर रेडिएंट लेना है तो कार्बन वाला लेना है और एयर में लेना है तो पीटीसी टाइप में लेना है। तो तीन हीटर मैं आपको सबसे बेस्ट चूज करके दे रहा हूं, ऑयल कूल्ड, पीटीसी टाइप और आपका कार्बन एलिमेंट टाइप जो RadientHeater होता है। ये तीन आपके best heaters हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और अपने बजट के हिसाब से आप प्लान कर सकते हैं। चाहे तो आप छोटा भी ले सकते हैं, बड़ा ले सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। तो ओवरऑल मैं वीडियो को कंक्लूड करूं तो आपको बताना चाहूंगा कि जब भी आप हीटर लेने जाएं आपके बजट को तो आपको देखना है, लेकिन साथ ही साथ सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू को भी ध्यान में रखें। ऐसा हीटर सेलेक्ट करें जिसमें थर्मोस्टेट दिया हुआ हो। थर्मोस्टेट बेसिकली एक टेम्परेचर रीच करने के बाद उसको ऑटो कट ऑफ का ऑप्शन देता है, एक टेम्परेचर सेंस डिवाइस रहता है थर्मोस्टेट। तो थर्मोस्टेट का ऑप्शन हो, ग्रिल अच्छी हो, बॉडी का टाइप अच्छा हो और साथ में आपका सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा हो, ऐसे हीटर को आप सेलेक्ट करें। I hope कि वीडियो आपकी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आए तो शेयर कर दें, ज्यादा से ज्यादा लोगों में जानकारी पहुंचा दें, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर दें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you very much.